नमस्कार दोस्तों, मैं हूं doctor Jasmeet Ahluwalia, bariatric advance laparoscopic and laser surgeon. और इस वीडियो में हम बात करेंगे कि किसी भी पाइल्स ऑपरेशन या किसी और बॉटम ऑपरेशन जैसे fistula, फिशर, इन सब के बाद डाइट कैसी रखनी चाहिए। वेल, इस डाइट में सबसे इंपॉर्टेंट है कि आपको कॉन्स्टिपेशन ना हो। अगर स्टूल्स हार्ड पास होंगे तो इस जगह पर वो नुकसान करेंगे, जो जख्म है उसे छीलेंगे और आपकी recovery डिलेड होगी, आपको पेन होगी, ब्लीडिंग हो सकती है। हर खाना इस तरीके से खाना है कि आपको कॉन्स्टिपेशन कम से कम हो। किसी भी ऑपरेशन के बाद बहुत सारे रिलेटिव्स पेशेंट्स को सलाह देते हैं कि आप हल्का खाना खाइए, आपका डाइजेस्टिव सिस्टम ख़राब हो गया है या स्लो हो गया है तो आपको नॉर्मल खाना नहीं पचेगा। इस वजह से उनको वो बहुत कम और हल्का खाना देना शुरू कर देते हैं बहुत दिनों तक। लेकिन इस खाने का प्रॉब्लम यह है कि इसमें फाइबर कंटेंट कम होने की वजह से इन पेशेंट्स में कॉन्स्टिपेशन हो सकती है और उनकी हीलिंग और डिले हो सकती है। सो ध्यान रखिए कि इन ऑपरेशंस में यूजुअली खाने के डाइजेशन पर कुछ खास फ़र्क नहीं पड़ता। ये बॉटम में किए जाने केसेस हैं, इसमें हम पेट के अंदर एंटर नहीं करते और आपका डाइजेस्टिव सिस्टम बहुत जल्दी यानी नेक्स्ट डे ही नॉर्मल हो जाएगा। कोशिश कीजिए कि ऑपरेशन के अगले दिन से ही नॉर्मल खाने की तरफ बढ़िए। रोटी सब्ज़ी प्रॉपरली खाइए। अगर चपाती खा रहे हैं तो उसमें फाइबर का कंटेंट ज़्यादा रखिए, यानी बहुत ही छना हुआ आटा ना लीजिए जिसमें कि फाइबर अच्छा हो। आप बिल्कुल वाइट आटा ना यूज़ कर कर फाइबर, हाई फाइबर वाला आटा यूज़ कीजिए। और बहुत सारे मिक्स ग्रेन्स भी आते हैं, उनको यूज़ कर सकते हैं। और अगर सब्ज़ी ले रहे हैं तो उसमें भी आप कोशिश कीजिए कि बहुत ज़्यादा उसे पतला ना कीजिए। दाल पका रहे हैं तो बिन विद छिलका लीजिए और स्टार्च की क्वांटिटी कम कीजिए। जैसे अगर आलू सब के साथ कोई सब्ज़ी बनी है तो उसमें पोटैटोज़ की क्वांटिटी को थोड़ा कम रखिए, because उसमें स्टार्च ज़्यादा रहता है। अगर फ्रूट्स खा रहे हैं तो उन्हें बिना छिलके उतारे खाइए। जैसे एप्पल है वो विद विद छिलका खाया जा सकता है। और उनका जूस निकालने के बजाय होल फ्रूट लीजिए, क्योंकि जूस में फ़ाइबर नहीं रहता और होल फ्रूट में फ़ाइबर अच्छा रहता है। लिक्विड इंटेक को बढ़ा के रखिए, ज़्यादा पानी पीजिए। और अगर पानी पीने में मन नहीं लग रहा है तो आप उसके ऑल्टरनेटिव्स ले सकते हैं, जैसे नींबू पानी, पतली लस्सी, सूप्स इत्यादि। इन सब से भी आप अपना लिक्विड इंटेक बढ़ाए रख सकते हैं। इसके अलावा आप फिज़िकल एक्टिविटी अच्छी रखिए और उससे भी आपको कॉन्स्टिपेशन कम करने में मदद मिलेगी। ध्यान रखिए कि इन ऑपरेशंस के बाद डॉक्टर्स आपको कुछ दवाइयाँ लिखते हैं ताकि आपको कॉन्स्टिपेशन ना हो, लेकिन अगर ये प्रॉपर हाई फाइबर डाइट आप नहीं लेंगे तो वो दवाइयाँ भी यूजुअली असर नहीं करती। सो उन दवाइयों को असर करने के लिए भी आपका स्टूल का बल्क अच्छा होना चाहिए और इसीलिए ये हाई फाइबर डाइट लेना बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा अगर आप ड्रिंक कर रहे हैं या स्मोकिंग कर रहे हैं तो उससे भी कॉन्स्टिपेशन बढ़ सकती है, तो उस चीज़ को अवॉइड कीजिए। हाई कैफीनेटेड ड्रिंक्स को भी अवॉइड करना शुरू कीजिए। I hope कि ये वीडियो देखकर आपको पोस्ट ऑप डाइट जो कि बॉटम केसेस के लिए ज़रूरी है उसके बारे में कुछ आइडिया लगा होगा और आप अपनी recovery और भी अच्छे से कर पाएंगे। Signing off, doctor Jasmeet. Thank you.